आज का हमारा पहला क्वेस्टिन है आपको बताना है इन में से किसने बहरीन का सबसे हाइएस्ट सिवीलियन ओनर इसा एवार्ड जीता आपके पास नरेंद्र मोदी, डाक्टर सुंदुक रोहेट, डाक्टर हरी सिंग, या फिर योगेश कुमार दोस्तो आगर आंसर पता है तो नीचे कमेट सेक्शन में आप अपना अपना आंसर लिखें बहरीन का हाइस्ट सिवीलियन ओनर इवार्ड, इसा ओनर किसने जीता इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, डाक्टर संदुक रोहेट दोस्तो इसा ओवार्ड के बारे में कुछ important points आप जरूर याद रखें इसा ओवार्ड ये service to humanity के लिए दिया जाता है और ये बैरीन का highest civilian ओवार्ड है इस ओवार्ड में 1 million US dollars का price दिया जाता है साथ पे certificate दी जाती है और एक gold medal भी दिया जाता है दोस्तो डाक्टर संदुक रोहेट के बारे में आप कुछ point से याद रखें इन्होंने बहुत सारा काम किया है लोगों के लिए खास कर Asia, Africa, Latin America में और इनको god of sight भी कहा जाता है और बताया है ये जाता है कि इन्होंने तकरीवन अभी तक एक लाक बीस हजार लोगों की eyesight जो है वो बचाई है eyesight लोगों तक पहुचाने के लिए मतलब लोगों की जो आँखे खराब होती है उनका इलाज कराने के लिए ये काफी ज्यादा काम करते हैं तो God of sight इनको कहा जाता है दोस्तों इनके अलावा भी इनको बहुत सारे जो एवार्ड्स हैं वो मिले हैं अस्ट्रेलिया की तरफ से इनको The Order of Australia 2007 में मिला इसी तरह इनको Asia Society of New York की तरफ से Asian Game Changer एवार्ड मिला और अब हम जानेंगे कि इसा एवार्ड क्या है दोस्तो इसा एवार्ड जो है जैसे आलरी मैंने बताए कि ये Service to Humanity के लिए दिया जाता है और इसको इस्टैबलिश किया था 2009 में और इसको इस्टैबलिश किया था बहरीन के किंग ने इस एवार्ड को बहरीन के एक रूलर एक किंग जिनका नाम शेख ईसा बिन स्लमान अलकलीफा है उनके नाम पे इस एवार्ड को नाम दिया गया है क्योंकि ये जो रूलर है याने शेक इसा बिन सल्मान अल्खलीफा ये बहुत ही हुमेनेटेरियन मिजाज के थे लोगों को बहुत ज़्यादा ये जो है मदद करते थे और उनकी काफी ज़्यादा फिकर वगेरा करते थे तो इन ही के नाम पे इसको इसा एवाड रखा गया है जैसे मैंने पहले कहा कि इस एवाड को 2009 में इस्टैबिश किया गया था और इसको बहरीन के किंग हमाद बिन इसा अल्खलीफा ने इस्टैबिश किया था 2009 में इसके अलावा दोस्तों याद रखें कि बहरीन के प्रेजेंट किंग है हमाद बिन इसा अल-खलीफा और कैपिटल है मनामा और केरेंसी यहां की है बहरीनी दीनार हमारा आज का next question है which airport won the prestigious best sustainable greenfield airport आवार्ड आपको बताना है इंडिया में इन में से किस airport ने best sustainable greenfield airport आवार्ड जीता options है आपके पास इंद्रा गांधी international airport गोवा मनोहर international airport कोचिन international airport या फिर राजीव गांधी international airport शबाज दोस्तों आपना अपना आंसर लिखें इसका सही आंसर रहेगा part B गोवा या फिर न्यू गोवा मनोहर international airport हमारा next question है who is the first Indian American politician to be elected as the lieutenant governor of US state of Maryland आपको बताना है उस Indian American politician का नाम जिसको अमेरिका में पहली बार lieutenant governor elected किया गया Maryland US state में options हैं आपके पास मानसी जा, आयूशी सिंग, आरोना मिलर या फिर वरोना सिंग, शबाज दोस्तों आपना अपना आंसर लिखें Maryland US में किस Indian American को as lieutenant governor elect किया गया है इसका सही answer रहेगा part C, आरोना मिलर दोस्तों आरोना मिलर ये हैदरबाद में पैदा हुई है और इन्होंने as lieutenant governor जो शपत है वो बगवत गीता पर हाथ रखकर उन्होंने अपना ओथ लिया यहाँ पर ये भी याद रखें कि अरोना मिलर मेरी लेंड की 10th lieutenant governor बनी हमारा आज का next question है इंडिया's first national assessment regulator परक has been notified by which of the following आपको पता है इन में से किस ने परक जो कि इंडिया का पहला national assessment regulator है इसको notify किया option से आपके पाश NCRT CBSC both या फिर none इसका सही answer रहेगा part A NCRT दोस्तों याद रखें कि परक की full form है performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development और इसके अलावा ये भी आप याद रखें कि परक जो है इसको national education policy 2020 के अंडर launch किया गए as a part next question है girls for tech STEM education program in India has been announced by which company आपको बताना है किस company ने girls for tech STEM education program को launch के options है आपके पाल जी पे mastercard वीजा या फिर रुपे इसका सही answer रहेगा part B mastercard दोस्तों इस program के अंडर इंडिया में तकरीप हम one lakh जो female students हैं उन तक पहुँचा जाएगा साल 2014 तक और अगर हम mastercard की बात करें तो इसको पहले interbank कहा जाता था बाद में master charge इसका नाम आया और इसको फॉंट किया गया था 1966 में इसका headquarter निव यॉक में है हमना आज का next question है who has become the youngest and the first LGBTQ women to be sworn in the Auckland City Council in United States of California या options आपके पास कमपना सिंग जनानी राम चंदरन मोहिनी सिंग या फिर अर्शी जैक्सन इसका सही answer रहेगा part B जनानी राम चंदरन next important question है the NASA JAXA geotail studied the earth's which protective layer आपको बताना है NASA JAXA geotail जोके एक spacecraft है इसने अर्थ की कौन सी protective layer को study किया options है आपके पास magnetosphere, troposphere, exosphere या फिर mesosphere शभाज दोस्तों आपना answer लिखें important question है इसका सही answer रहेगा part A magnetosphere हमारा next question है according to European Union report the Indian economy is likely to touch the 26 trillion mark by which year आपको बताना है European Union report के मताबिक Indian economy जो है ये किस साल तक 26 trillion dollar mark को पहुँचने वाली है options है आपके पास 2024, 2034, 2041 या फिर 2047 इसका सही answer रहेगा part D, 2047 तक Indian economy जो है ये 26 trillion dollar तक पहुँच जाएगी according to European Union report हलांके दोस्तों Government of India ने 5 trillion का वादा किया था जो अभी तक पूरा नहीं हुआ अब लोगों को एक नया सपना दिखाया जा रहा है 26 trillion dollar का पहले 5 trillion तो complete हो जाएए उसके बाद 26 trillion जो है उसका खाब लोगों को दिखाए यहां पर आप रखा गया है 2047 जब इंडिया जो है अपना 100th year of independent जो है वो मना रहा हो गई तो दोस्तों यह थे कुछ important current affairs related questions उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी तो इडियो को लाइक करने के साथ साथ share जोरूर करें दोस्तों हम मिलेंगे आपसे एक next वीडियो में तब तक के लिए take care